कहेंगे जेडीयू ने भी हिमायत कर दिया इस बिल का।
देखिए, जेडीयू तो बीजेपी में है, बिहार में भी है, यहाँ पर भी है। अब पलटू चाचा, पलटू राम कब वो कल पलट जाए और इसकी मुखालफत कर दें? अब अब मुझे ऐसा लग रहा है कि वो तो अब अब तो parliament ख़त्म ही होने वाला है, लेकिन जब ये दोबारा पेश होगा या इस पर डिस्कशन होगा तो जब तक पलटू राम जो है पलट जाएंगे।
बिल को लाने का मकसद क्या है भाजपा का? संशोधन आखिर क्यों करना चाहती है?
देखिए, भाजपा का जो हश्र हुआ है, 400 सीटों की बात कर रहे थे, 240 रह गई। उसमें भी बाज़ लोग कहते हैं कि साहब इलेक्शन में जो है धांधलेबाजी हुई है, तो अब वो बहुत परेशान हैं। तो फिर उनको हिंदू मुस्लिम करना है, फिर उनको गाय, हिंदू मुस्लिम, Pakistan, इस बातों के अलावा उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। महंगाई बहुत बढ़ चुकी है, बिल निहायत ही ख़राब आया है। जो इस बार जो आपका जो बजट आया है वो बहुत ही ख़तरनाक आया है। हमारे सब हिंदू मुस्लिम सब परेशान हैं। तो अब इनको चुन चुन के ये मुद्दे लाएंगे। वक्फ का वक्फ का वक्फ का जो ये बिल लाए हैं उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। वक्फ तो जो है हज़ारों साल से जब से दुनिया बनी है अपनी प्रॉपर्टियाँ लोग वक्फ करते हैं और वो जिस मकसद के लिए करते हैं उस मकसद के लिए उसको यूज़ की जा सकती है।
इसकी, इसकी सफाई भी दे रहे हैं कि वक्फ के जो संशोधन का जो बिल ला रहे हैं वो वो मुसलमानों के हित के लिए है। मुसलमानों की जो मुसल, मुस्लिम महिला है, मुस्लिम बच्चे हैं और जो मुस्लिम मुसलमानों का गरीब जो तबका है उन तक वो वक्फ की जायदादों के जो है वो फ़ायदा नहीं पहुंचता है, उन्हें फ़ायदा पहुंचाने का आ, काम करेगी भाजपा सरकार ये बिल लाकर।
आपको उम्मीद है कि भाजपा कभी मुसलमानों के हित की बात करेगी? अब वो जब ट्रिपल तलाक लाए थे तो भी वो कह रहे थे कि हम जो है वो जो मुस्लिम ख़वातीन हैं वो उनके हक़ की बात कर रहे हैं। क्या ट्रिपल तलाक बंद हो गई? इसके अलावा वो जितने भी मुद्दे लाते हैं वो वही लाते हैं कि जिससे मुसलमान प्रवोक हों, मुसलमान जो है एजिटेशन करें, रास्ते पे आएँ। उसके बाद ये कहें कि देखिए हिंदुओं से कि हम तो देखिए इनके फ़ायदे की बात कर रहे थे और ये हमारे ख़िलाफ़ जा रहे हैं। इनका कोई लेना देना नहीं है बिल से। और वक्फ से इनका मतलब भी क्या है इनका, आप बताइए ना। मैंने ये एक ज़मीन दी जामिया मिल्लिया को या WaqfBoard को और मैंने उसमें लिखवा दिया मैंने किस काम के लिए दी है, तो वो जो WaqfBoard है वो जानेगा और देने वाला जानेगा। इनका गवर्नमेंट का उससे लेना देना क्या है?
लेकिन फिर ये भाजपा सरकार इसमें इतना दिलचस्पी ले क्यों रही है वसीम गाजी साहब?
भाई पहले एनआरसी का मुद्दा था, वो भी कह रहे थे हमारे फ़ायदे के लिए, सीए भी हमारे फ़ायदे के लिए, हर चीज़ हमारे फ़ायदे के लिए। भाई आपसे हमारा हमारी दरख्वास्त है, आप हमारे फ़ायदे की बात ना सोचें। आप जो भी बिल लाएँ वो देश के फ़ायदे के लिए लाएँ।
ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? क्या आप हमारे फ़ायदे के बारे में ना सोचे, मुसलमानों के बा मुसलमानों के बारे में ना सोचे तो भी दिक्कत। सबका साथ सबका विकास का नारा है हमारे प्रधानमंत्री का, और आप ऐसी बातें कर रहे हैं कि मुसलमानों के बारे में ना सोचे सरकार।
नहीं तो वो तो वो तो हमारे बारे में तो बुराई सोचते हैं। उन्होंने कहा कि अगर अगर ये कांग्रेस आ गई या अखिलेश आ गए तो हमारी जो हिंदू बहनें हैं उनके मंगलसूत्र जो है छीन के जो है मुसलमानों को दिए दे दिए जाएंगे। आप बताइए, मुगलों की हुकूमत रही, अंग्रेज़ों की हुकूमत रही, कहाँ किसी के मंगलसूत्र छीने गए? तो बीजेपी जो है वो हम लोगों के कभी फ़ायदे की बात ना करिए। कर
ले, लेकिन वसीम गाजी साहब, किरण रिजिजू ने parliament में अपने स्पीच के दौरान एक बात कही है, इस बात में कहाँ तक सच्चाई है कि pakistan जब तकसीम हिंद यानी कि भारत की जब तकसीम जब हुआ था, जो उन्नीस सौ सैंतालीस में लोग pakistan गए, यहाँ के मुसल, मुसलमान pakistan गए, वहाँ के हिंदू भारत आए, तो वहाँ के जो हिंदू आए उनकी जो प्रॉपर्टी थी वो वहाँ की सरकारों ने ले ली, लेकिन यहाँ के मुसलमान जो pakistan गए तो बता रहे हैं वो किरण रिजिजू से कि उन्होंने वक्फ कर करके अपने अपनी जायदादों को गए हैं, तो ये इसमें कहाँ तक सच्चाई है?
नहीं नहीं, देखिए, मुसलमानों को अपनी जान बचाने का उस वक्त वो था कि वो कि जायदाद को वक्फ करने का टाइम था।
फिर किरण रिजिजू किस आधार पे ये बात कह रहे हैं?
भाई किरण रिजिजू की बात पे जो है वो आप वो कभी भी ऐसी बात नहीं कहेंगे कि जिसका कोई जिसकी कोई विटनेस हो, जिसका कोई प्रमाण हो। वो उन्होंने एक बात कह दी, बात तो वो जान बचा के गए हैं। उतना मौका कब था कि किसको वक्फ करें, कैसे वक्फ करें। उस वक्त अफरा तफरी मची हुई थी, तबाही मची हुई थी। तो ये सब बेबुनियादी बातें हैं। ये बिल लाना सिर्फ मुसलमानों को जो है वो प्रवोक करने के अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। ये बिल की तैयारी भी नहीं की गई है, अचानक बिल ले आए हैं। और अगर इसको बिल को इनको लाना है तो इस पर जितने भी पार्टीज़ हैं, मुस्लिम मेंबर ऑफ parliament हैं, सेकुलर पार्टीज़ हैं, राहुल गांधी हैं, ये सब बैठ के पहले कमेटी बनाएं और चला गया ना अल्टीमेटली बिल को।
नहीं, ये इस बिल से नहीं, वसीम गाजी, वसीम गाजी साहब, इस बिल से क्या नुकसानात हो सकते हैं अगर बिल पास हो गया तो, ये बताएं हमारे दर्शक सुन रहे हैं आपको।
देखिए, इस बिल से हम लोगों को जब तक पूरी डिटेल नहीं आएंगी, इसमें क्या इनका इनकी प्लानिंग है, क्या ड्राफ्ट की क्या है, बाद में इसके क्या इम्प्लीकेशन होंगे, जब तक हम कैसे कमेंट कर सकते हैं। जब इसीलिए तो इन्होंने जो है वो सर्च कमेटी को भेज दिया, ये बिल क्यों भेज दिया? अगर ये बिल पास होने की उम्मीद थी, क्योंकि ये बिल फुसफुसा था, इसमें दम नहीं था, और इनके जो अलाइज थे वो भी नहीं चाहते थे कि ये बिल पास हो, इसलिए तो ये सर्च कमेटी को भेज दिया गया। इसलिए ये किरण रिजिजू साहब जो है तैयारी करके नहीं आए थे।
ले, ले,
देखिए, मैंने बताया था अभी ये बिल लाए हैं, ड्राफ्ट पेश किया है और वो बिल गिर चुका है। मैं नहीं समझता कि अभी उसमें ज़्यादा कमेंट किया जाए। और इसमें जो जो पूरा WaqfBoard का जो एक्ट है, उसके जो कवानीन हैं, वो जब तक पूरे क्लैरिफिकेशन नहीं आएगा।
आखिर में आखिर में एक सवाल लेते हैं वसीम गाजी साहब के इस बिल, अगर बिल चलो मान लिया बिल अगर लागू हो गया तो क्या नुकसानात हो सकते हैं?
देखिए, बहुत सारे बिल लागू हो गए हमारे खिलाफ। तो नहीं, हमारे देखिए, ऐसा है ज़ाती तौर से इसमें ना मुसलमानों का कोई नुकसान होगा और ना ये मुसलमानों की जो वक्फ की जायदाद है ये ले पाएंगे।
नहीं, ये वक्फ बिल जो संशोधन बिल जो है आया, फिर बेचैनी क्यों?
हम नहीं, बेचैनी बेचैनी तो ये पैदा कर रहे हैं, हम कहाँ बेचैन हैं? हम तो बेचैनी पैदा, हम तो बेचैन है ही नहीं। हम तो कह रहे हैं आप, हमने तो जब बाबरी मस्जिद शहीद हुई उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि साहब ये आस्था का सवाल है, हम तो बेचैन नहीं हुए। हम बेचैन होना ही नहीं चाहते हैं। हम जो चाहते हैं कि मुल्क हमारा जो है वो सलामत रहे, हिंदू मुस्लिम झगड़ा ना हो और बीजेपी ये चाहती है कि हिंदू मुस्लिम झगड़ा हो, ये मुद्दे पर ही ये हुकूमत करते रहेंगे।
जेडीयू की हिमायत पर क्या कहेंगे? जेडीयू ने भी हिमायत कर दिया इस बिल को।
देखिए, जेडीयू तो बीजेपी में है, बिहार में भी है, यहाँ पर भी है। अब पलटू चाचा पलटू राम कब वो कल पलट जाए और इसकी मुखालफत कर दें। अब, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि वो तो अब अब तो parliament ख़त्म ही होने वाला है, लेकिन जब ये दोबारा पेश होगा या इस पर डिस्कशन होगा तो जब तक पलटू राम जो है पलट जाएंगे।